वेल्कम बाक टू अना दा वीडियो एन भाई स्ट्रींज अप्डेट के एप्रिसोर नमबर 76 में आप से रिकाव स्वागते हैं जिदर लोग बात करते हैं जो भाई वीकली अप्डेट निकल करा रहे हैं अवतार मुवी के तरफ सब्सक्राइब बात करते हैं वेल्कम बात करते हैं जिसमें आवतार 3 आती है इन अवतार 5 आती है ये सारे पार्ट आप लोग को बाताई हैं अवतार 4 जो मुवी थी उसका भी मैक्सिम जो पार्ट है वो मेकर्स ने शूट कर लिया है और अब सिर्फ कुछ पोर्शन ही बाकी रह गया है और उसके बात आतार 4 मुई का जो पूरा वर्क है वो भी कम्पलीट हो जाएगा अब देखो यहाँ पर आप लोग को ऐसा लग सकता है कि मेकर्स अभी से क्यों इन सारी मुवी की शूट करे ले रहे हैं तो आप लोग को इस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए कि अवतार बहुत जादा VFX हेवी मुवी है और अगर मेकर्स को हर दू साल पे आप लोग को पहले से कंप्लेट करना पड़ता है क्योंकि VFX में इस मुवी में बहुत जादा टाइम लगता है और आप लोग को बता है कि James Cameron जिस तरीके के डारेक्टर है उनको चाहिए कि हर एक चीज़ परफेक्टली ही वर्क करनी चाहिए यही रिजन था कि 2009 से लेके 2022 आ चुगा है अ इसमकेस आप लोगको अवतार में के 2nd part में देखने को मिलेगा धर्ड पर्ट में थे जितने भी सिदे भी पार्ट इस मुई कहांगे उन समय देखने को मिलेगा व्यकॉस अवतार फोर का भनेकरलीeeee कर रहे हो दो को आयकिस दो निकलकर आहरी वानोंसरी में के 2nd part मुलिङस बहुत टाइम से फैंस लोग के बीच में ये डिमांड थी कि उनको भाई DC के अंदर सुपरमान मुई का सेकेंड पार्ट भी देखने को मिलना चाहिए क्योंकि पहले पार्ट के बाद जर से लग रहा था कि मेकर्स भूली चुके हैं कि इस मुई का वो सेकेंड पार्ट भी बन को सुपरमान के रोल से हटाया नहीं जा रहा है विकॉस पास में काफी सारे ऐसे रूमर्स प्रस अब्डेट्स आई थी कि DC के अंदर साथ आप लोग को नया सुपरमान देखने को मिलें तो यह चीज़ तो फैंस लोग के लिए राहत की बात थी कि आप लोग को हैंडरी सुपरमान का देखने को मिलेगा तो अब लोग की बता जा रहा है बाकी आगे कुछ भी इसको पर चेंज होगा धिन मैं आप लोग को टेफिनिटली इन्फार्म कर दूँगा अब देखो बाई सुपरमान के अबडेट प्लस छोड़ी मोटी और भी खाफ सारी मुईजन सीर सामने निकल कर आएं जिसके अब लोग को सेंटू के अंदर जो स्टोरी देखने को मिलेगा बट उसके अंदर ही आप लोग को बीच में जो फाइट है वो भी देखने को मिल सकती है और यह चीज़ देखना बाई कावदा इंटरस्टिंग होगा क्योंकि हम लोग ने स्रीजन वन में देखा था कि बाई जॉंबिस एन हुमन के बीच में हम लोग को फाइट देखने को मिले थी बट जो आप लोग को सेंटू देखने को मिलेगा वह टोटली डिफरेंट होने इसको सिर्फ लैंगोज में रिलीज करा गया है इसको हिंदी डब करके रिलीज नहीं करा गया है और अभी तक ऑफिशिली बाई इसके हिंदी डब को लेकर इस्टूडियो की तरफ से अफिब डिजनी की तरफ से कोई भी स्टेटमेंट सामने निकल कर नहीं आया है बट यस जिस तरीकी के हाइप अभी कंटली फैंस लोग बना रहे है उससे लग रहा है कि साथ जब इसका पूरा प्रिमेर कंप्लीट हो जाएगा तब आप लोग इ अगे इसके हिंदी डप के उपर मेरे को अगर कुछ और नहीं का इंफर्मिशन मिलेंगी मैं आप लोगो जोर से इंफर्म कर दूँगा सुबात करें वाइप लिट नमबर फाइप की तो निकल कर रहे है ब्लाक आडम मुई को लेकर अब देखो भाई इस मुई के अंदर ब प्लस इस मुई के उपर एक और अपडेट है कि आप लोगो इंडिया के अंदर बाई 20 अक्टूबर को देखने को मिलेगी ग्लोबली मुई 21 अक्टूबर को रिलीज हो रही है बट इंदर आप लोगो एक दिन अर्ली देखने को मिलेगा इसी के बात करने इसके अड़ांस प्लाक बताना कि इतने लोग ब्लैक एडब मोई के इंडिया में रिलीज होने का वेट कर रहे हो बाकी अभी कर्ण्ट लिए इस बाई के श्रीज अपडेट वाले वीडियो में जित्तर हो पकरते है कि आप लोगो वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आप लोगो वीडिय प्लाक बीयो अच्छा लेटर